नमस्कार साथियों, आपका Lovely Pal kitchen and creativity channel में स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी अमिया या कच्चे आम का, उसको अमिया भी बोलते हैं, यू पी बिहार में अमिया बोलते हैं और कच्चा आम भी बोलते हैं। कच्चे आम के अचार बनाऊंगी जो सालों साल चलेगा। ये देखिए अचार की रंगत देखिए। मैंने फाइव के जी कच्चा आम लिया है, पाँच से छः किलो कच्चा आम है। ये देखिए कच्ची अमियाँ ली है, बड़ी बड़ी अमियाँ। मैंने उसको अच्छे से धुल लिया। जो उसमें लिक्विड निकलता है उसका जहाँ पे मुंह होता है तोड़ने पे वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है, तो उससे क्या होता है, अगर हाथ में लग जाता है तो हाथ में जलन होती है, तो इसलिए इसको अच्छे से धुल लेना। धुलने के बाद में देखिए इसको बांका, इसकी मदद से छोटे छोटे पीस करने, बड़े पीस नहीं करने क्योंकि अगर बड़ा पीस निकालेंगे तो फिर पूरा फिनिश नहीं होता, इसलिए छोटे छोटे पीस करने। इस तरीके से इसको कट कर लेना है। ये देखिए कट कर लेंगे। कट करने के बाद में इसके जो बीज हैं उनको निकाल देंगे। निकालने के बाद में अब मैं क्या करूंगी, इसको मैरिनेट करूंगी। मैरिनेट करने से ये होता है कि इसका जो पानी होता है वो निकल जाता है, अचार वही ये सालों साल चलता है। ये देखिए मैं नमक डालूंगी, हल्दी डालूंगी। इसको मैं एक से डेढ़ घंटे के लिए मिला के अच्छे से रख दूंगी। ये देखिए नमक हल्दी डाल के मैंने सारे जो अमियाँ थी सभी को मैंने कट कर लिया है। कट कटने के बाद में मैं इसको मैरिनेट कर रही हूँ। मैरिनेट करने के बाद में मैं इसको छोड़ दूंगी। छोड़ने के बाद में पानी इसने अपना छोड़ दिया। छोड़ने के बाद में मैं इसको एक दिन के लिए धूप में डालूंगी। धूप में डालने से ये फायदा होता है कि यह जल्दी खराब नहीं होता है। अगर सालों साल चलाना है तो फिर ये सब तो करना ही पड़ेगा। मैंने मैरिनेट करने के बाद में इसको धूप में एक दिन के लिए छोड़ दिया था। एक दिन में छोड़ने के बाद में देखिए इसका कलर और इसकी क्वांटिटी कितनी बची है। ये देखिए कैसा सूखे हुआ है, ज़्यादा सूखा भी नहीं है। अब मैं एक कटोरी सरसों लूंगी, काला सरसों। अगर आपके पास पीला सरसों तो आप आधा कटोरी काला सरसों लीजिए, आधा कटोरी पीला सरसों लीजिए। मैं ये फाइव के जी Amiya ka achar बनाने के लिए बता रही हूँ। मैंने काला सरसों लिया है, मैंने उसको रोस्ट कर लिया है। एक कटोरी में मेथी लूंगी, एक कटोरी में कलौंजी लूंगी, एक कटोरी में सौंफ लूंगी, एक कटोरी अजवाइन लूंगी, एक कटोरी जीरा लूंगी और आधी कटोरी काली मिर्च लूंगी। ये देखिए अजवाइन है, ये काली मिर्च है। फाइव के जी अमिया के लिए अचार बनाने के लिए मैं सभी चीज़ों को क्या करूंगी, मैंने सरसों को रोस्ट कर लिया है। अब मैं काली मिर्च और मेथी को रोस्ट करूंगी, साथ में रोस्ट करूंगी क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम लगता है रोस्ट होने में। मैंने काली मिर्च को डाल दिया है।
काली मिर्च, मेथी, मैं सभी चीज़ों को रोस्ट कर लूँगी। ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है कि ताकि जल जाए, ऐसा भी रोस्ट नहीं करना है, ब्राउन हो जाए। मैंने काली मिर्च, मेथी को रोस्ट कर लिया है, सरसों को रोस्ट कर लिया है। अब मैं अजवाइन, कलौंजी, सौंफ, जीरा, ये देखिए मैंने सौंफ को डाल दिया है, जीरा डाल दिया है, अजवाइन डाल दी है, कलौंजी डाल दी है। आपको धनिया नहीं डालना, धनिया डालने से क्या होता है अचार जल्दी खराब हो जाता है। और आपको एक से डेढ़ महीने चलाना है तो फिर आप धनिया यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आपको सालों साल चलाना है तो आप धनिया नहीं ना यूज़ करें। ये देखिए मैंने सभी चीज़ें धीरे धीरे रोस्ट करूंगी। अब मैं इसको एक प्लेट में निकालूंगी या थाली में निकालूंगी। अब ठंडा होने के लिए मैं दस पंद्रह मिनट के लिए मसालों को छोड़ दूंगी। फिर उसके बाद में मैं इसको दो डोड़ा पीस लूंगी। ये देखिए मैं जार लूंगी, जार में डालूंगी। डालने के बाद में इसको मैं दो डोड़ा सभी मसालों को पीस लूंगी। ये देखिए दो डोड़ा ही पीसना है। अगर महीन पीस देंगे जाए, पाउडर के तरीके पीस देंगे तो फिर अच्छा भी नहीं लगेगा। और दो डोड़ा से क्या होता है अचार में मसाला जब रखा रहता है दांतों में आता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। ये देखिए मैंने सारे मसाले पीस लिए हैं। पीसने के बाद में मैं अब क्या करूंगी कि मैं हाफ के जी सरसों का तेल लूंगी। तीन पाव तक तो होना ही चाहिए तेल। तेल जब हल्का गर्म हो जाएगा, तेल को कच्चा नहीं डालना है। कच्चा डालने से क्या होता है कि कच्चा अचार निकालो तो कच्ची कच्ची स्मेल आती है तेल की। आपको सरसों तेल ही यूज़ करना है। मैं हल्का तेल गर्म करूंगी। मैं इतना सिर्फ मसाले के, फिर मैं अलग से भी तेल ऐड करूंगी। ये देखिए तेल में मैं मिर्ची डाली हूँ दो चम्मच, लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर एक चम्मच, नमक मैंने मैरिनेट किया था तब नमक ऐड किया था, नमक आपको डालना है। सभी चीज़ों को थोड़ा सा भून लेना है, तेल में डाल के फ्राई कर लेना है। अब तेल को गरम गरम ही जो अमिया कटी हुई सूखी हुई रखी थी, एक दिन मैंने सुखाई थी, उसमें ऐड कर देना है। देखिए मैंने ऐड कर दिया। जो मैंने मसाले पीस के रखे थे दो थोड़े, उनको ऐड कर देना है। अब इन चीज़ों को अच्छे से अमिया में मिक्स करना है।
ये देखिए मैंने सभी चीज़ को, तेल थोड़ा गर्म था तो इसलिए मैं चमचे की मदद से, कलछुल की मदद से मिलाऊंगी। जब ठंडा हो जाएगा तो मैं इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए तेल आपको गर्म ऐड करना है। अगर आप कच्चा ऐड करते हैं तो फिर उसमें कच्चा कच्ची ही स्मेल आती है। मैं आधी कटोरी के लगभग व्हाइट विनेगर ऐड करूंगी, आधी कटोरी ही मैं ब्लैक विनेगर ऐड करूंगी। ब्लैक विनेगर अभी है नहीं तो आप चाहें तो ब्लैक विनेगर स्किप कर सकते हैं या व्हाइट विनेगर स्किप कर सकते हैं। ये देखिए मैंने विनेगर ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद में मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब आपके पास कांच का डब्बा हो तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं, जार हो। अगर आपके पास प्लास्टिक का है तो प्लास्टिक के जार में भी अचार को भर के रख दीजिए। ये देखिए मैंने सारा अचार डब्बे में रख दिया है। अब मैं क्या करूंगी, तेल को गर्म करूंगी, फिर ठंडा होने के लिए छोड़ूंगी। फिर मैं हाफ के जी के करीब तेल अचार को जब मैं डब्बे में रख दूंगी तो मैं उसमें ऐड करूंगी। ये देखिए मैंने, आप लोग भी इसी तरीके से अचार बनाएं, सालों साल चलेगा, खराब भी नहीं होगा। बस आपको गीले हाथों से या गीले बर्तन से अचार को नहीं निकालना है, तो आपका दो साल तीन साल कितने भी साल चलाइए चलेगा। ये देखिए अचार बनके बिल्कुल रेडी है। आप लोग भी इसी तरीके से अचार की रेसिपी तैयार करें। प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.